दोस्तों अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले गंटे को भी दबादे तो कि हम लागते रते हैं नहीं बिजनिस आइडियाज और नहीं जनकारी केवाल आपके लिए दोस्तों वीडियो में जो मसीन आपको दिख रही है वो है अल्मोनियम फॉयल से कंटेनर बनाने की मसीन जिसे अल्मोनियम फॉयल कंटेनर मेकिंग मसीन कहते हैं और आपको बजार में ये मसीन सिंगल कैवेटी डवल कैवेटी और थी कैवेटी मॉल्ड के साथ semi-automatic और fully automatic में मिन जाएगी और इस machine के जड़िए अलग-अलग size और design के container और plate को बनाना बहुत ही असान है जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है machine में एक side aluminum foil का roll लगा हुआ है और machine में लगे die के हिसाब से machine अपने आप aluminum foil के box त्यार कर रही है और ऐसे plant को अपक्योवल एक operator और दो helper की मदद से बड़े अराम से चला सकते हैं तो दोस्तो पहले इसके manufacturing process को देखते हैं और फिर समझते हैं कि इस business को सुरू करने में total investment कितना लाएगा कौन-कौन से registration की जुरत होगी marketing कैसे कर सकते हैं और raw materials और machine कैसे करी सकते हैं तो उडियो देखते रही है दोस्तों machine से जो waste निकल रहा है यह waste भी बिख जाता है यानि waste को भी आदेस ज्यादा rate पे बेचा जा सकता है और अगर बात करें Albonium foil container बनाने की machine की तो इस machine के जरीए आप 100 के आसपास container एक मिनिट में बना सकते हैं और आप 8 गंटे काम करके 35-40 यह container त्यार कर सकते हैं और यह machine आपको semi-automatic और fully automatic में मिल जाएगी यह 3 phase bizley से चलती है और इसके लिए 410 बोल्ट की bizley की जुरुत होती है यह जैसे machine की capacity वैसा machine का price और अगर आपके पास finance की problem है तो आप manufacturing unit के तहट आप loan के लिए भी apply कर सकते हैं और ऐसे plan के लिए loan भी बड़ी असानी से मिल जाता है दोस्तों अगर बाब करें Albonium foil container के marketing की तो इसका इस्तमाल लगबग हर restaurant, hotels, ढाबा, food stalls, super market, bakery shop, sweet shop आपको पता करना होगा कि आपके competitor किस quality का container बना के किस price में बेच रहे हैं और इसके लिए आपको hotels, restaurant, bakery shop, इत्यादी से contact बनाने होगे और उनकी requirement को पता करना होगा इसके अलावा आप अपने area के wholesaler और distributor को भी अपनी pricing और sample दिखाएं और market के हिसाब से अपना price set करें और शुरुआत में उस size और design के container बनाए जिनकी demand सबसे ज़्यादा है यानि जो ज़्यादा बिकरा है और गाहों से ज़्यादा सहरों में इसे promote करने की कोसिस करें वहीं दोस्तों इस business के लिए जो main raw material से हो है aluminium foil और इसके supplier आपको हर बड़े सहर में मिल जाएंगे जिनकी जरिया आप इपने बिजनेस के लिए raw materials खरीब सकते हैं दोस्तों आपको यह aluminium foil बजार में अलग-अलग micron में मिल जाएगा जैसे 7 micron 9 micron ये 11 micron इत्यादी और आप अपनी जरुत के हिसाब से ये roll order कर सकते हैं और आपको aluminium foil के अलावा अपने द्वारत त्यार container को pack करने के लिए कुछ packaging materials की भी जरुत होगी जैसे क्रगटेड बॉक्स टेप त्यादी जहां से ये machine खर देंगे आपको training भी वहीं से मिल जाएगी दोस्तों आपको इस business को शुलू करने में हमारे चानल को पहली बर देख रहे हैं तो हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन को भी दबा लिजिए इससे हमारे चानल पर जो भी वीडियो अप्लोड किये जाएगी उसकी सूचना आपको प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर करना ना पुलिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नहींने बिजनेस आइडियेस पूंचे सबसे पहले आपके पूंचे